हेलो दोस्तों, अभी तक हमने देखा इसमें कि आपके चार्ज क्या होते हैं। तो हमने पढ़ा कि एक आपका चार्ज होता है पॉजिटिव, एक आपका चार्ज होता है क्या, नेगेटिव। ठीक है, सेम चार्ज आपके रिपेल करते हैं और अपोजिट चार्ज एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। चार्ज की यूनिट आपकी कूलम्ब होती है। एक कूलम्ब के अंदर आपके 6.25 इंटू टेन पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये हमने देखा। इसके बाद में हमने पढ़ा कंडक्टर्स क्या होते हैं, इंसुलेटर क्या होते हैं। कंडक्टर्स आपके वो मोस्टली मेटल्स और अलॉयज को बोलते हैं। इंसुलेटर आपके जैसे वुड, रबर, इस टाइप के आपके होते हैं, जैसे जो आपके घरों के बाहर आपको लगे होते हैं, पोल्स पे नजर आते हैं, या फिर हमारे घरों पे जो शीट होती है उसको आपका क्या बोलते हैं, इंसुलेटर बोलते हैं। या फिर आपका जो कॉपर के ऊपर वायर आपकी होती है जिसको हम पकड़ भी सकते हैं, जैसे आपका कनेक्शन करते हैं, उसको आपका क्या बोलते हैं, इंसुलेटर बोलते हैं। ये चीजें हमने पढ़ी। उसके बाद में हमने देखा पोटेंशियल आपका क्या होता है कि एक चार्ज को हम इंफिनिटी से एक पॉइंट पे लेके आते हैं, तब जो वर्क डन होता है उसको हम बोलते हैं आपका क्या, पोटेंशियल। उसके बाद में हमने पोटेंशियल डिफरेंस देखा कि दो पोटेंशियल के बीच में जो आपका डिफरेंस होता है उसको हम बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। ठीक है, इस टाइप से हमने पढ़ा। अब इसके बाद में लास्ट लेक्चर में हमने करंट के बारे में डिस्कस किया था और करंट के अंदर हमने पढ़ा था flow of charge per second. इसको हम क्या बोलते हैं आपका क्या, करंट। ठीक है, कि भाई टोटल चार्ज कुछ सेकंड्स के अंदर कितना फ्लो कर रहा है, जैसे आपका पांच सेकंड के अंदर, दस सेकंड के अंदर, इतनी सेकंड्स के अंदर जितना चार्ज आपका फ्लो करेगा उसको आपका बोलते हैं आपका करंट। ये अभी तक हमने पढ़ा। अब इसके आगे आपका आते हैं, यहां से अब हम सीखेंगे कि भाई जो करंट आपका है क्या उसकी डायरेक्शन और चार्ज की डायरेक्शन सेम रहती है या फिर आपकी डिफरेंट हो जाती है। ये चीज अब हम जानने की कोशिश करते हैं इस लेक्चर में। तो नेक्स्ट टॉपिक आपका आएगा direction of electric current. Direction of electric current, कि भाई करंट की जो आपकी है डायरेक्शन क्या रहेगी। तो ये अब हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए इसके लिए आपका बनाते हैं पहले एक डायग्राम। ठीक है, तो ये मान लीजिए आपका एक कंडक्टर है, ये मान लीजिए आपने एक कंडक्टर लिया, ठीक है, और इस कंडक्टर को हमने किससे कनेक्ट किया, एक बैटरी से कनेक्ट किया। इस कंडक्टर को हमने एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया। ये आपकी हो गई बैटरी। अब बैटरी के अंदर ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव और ये वाला टर्मिनल नेगेटिव। अब यहां से ये आपने कनेक्ट किया इस टर्मिनल से, ठीक है, और दूसरा जो है आपका ये वाला आपने कनेक्ट कर दिया कहां से, इस टर्मिनल से। लेकिन कनेक्शन से पहले हमने इस कंडक्टर के अंदर एक स्विच भी लगा दिया। तो स्विच की जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो हम करते हैं। देखो अगर आपकी स्विच ऐसे बना दिया तो इसका मतलब होता है आपका ओपन स्विच, या फिर इसकी जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो हम ऐसे भी बना सकते हैं और इस तरीके से। अगर आपका इस तरीके से है, इसका मतलब सर्किट डिस्कनेक्टेड है, तो ओपन स्विच की आपकी दो रिप्रेजेंटेशन होती है, एक तो ये वाली और दूसरी ये वाली। यहाँ पे हम बता देते हैं आपका एस। अब इसके बाद में जब स्विच को क्लोज करेंगे, यानी कि जब हम कंडक्टर को सप्लाई से कनेक्ट करेंगे, सप्लाई का मतलब बैटरी से जब आप आपका कनेक्ट करेंगे तो उसको बोलते हैं क्लोज स्विच। तो क्लोज स्विच की पोजीशन आपकी ये हो जाती है, जैसे अगर आपने इसको बना दिया ऐसे, तो इसका मतलब ये स्विच आपका क्या है, कनेक्ट है आपका किससे, दोनों आपके यहाँ से आपका सर्किट कंप्लीट है। इसको बोलते हैं आपका कौन सा स्विच, क्लोज्ड स्विच। या फिर इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस तरीके से। अगर आपने इसके बीच में डॉट लगा दिया तो इसका मतलब आपका क्या हो जाता है, क्लोज स्विच। अगर यहाँ पे डॉट नहीं है ओपन, अगर यहाँ पे डॉट है तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, क्लोज स्विच। तो यहाँ पे मान लीजिए आपने अभी क्या रखा, इसको ओपन रख दिया, ठीक है, ये आपका हो गया सर्किट। और ये आपका क्या है, ये आपका है कंडक्टर, इंसुलेटर नहीं है आपका, कंडक्टर हमने यहाँ पे प्लेस किया। मतलब हम ऐसा मान के चलेंगे कि यहाँ से आपका फ्लो ऑफ चार्ज होगा, क्योंकि हमें क्या देखना है कि क्या करंट और चार्ज दोनों की डायरेक्शन क्या होती है, सेम होती है। तो पहले तो हम देख लेते हैं कि आपकी इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन क्या होती है, फिर हम बात करेंगे चार्ज के ऊपर। तो देखो आपके इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां पे फ्लो करते हैं, higher concentration to lower concentration. अब जहां पे नेगेटिव आपका साइन, इसका मतलब यहां पे आपकी जो चार्ज की कंसंट्रेशन है, चार्ज के बारे में आपको बता रहा हूं, चार्ज सिर्फ हम किसको कंसीडर कर रहे हैं, नेगेटिव को। पॉजिटिव के अंदर आपका क्या होता है, प्रोटॉन्स, और प्रोटॉन्स किसके अंदर आपका अवेलेबल होते हैं, न्यूक्लियस के अंदर, और वो आपका मूव नहीं करते। तो यहां से आपका नेगेटिव के अंदर आपका क्या हो जाएगा, यहां पे हायर कंसंट्रेशन है किसकी, higher concentration of electrons. Electrons की आपकी क्या है, ज्यादा कंसंट्रेशन है। तो हायर कंसंट्रेशन से इलेक्ट्रॉन्स कहां पे आएंगे, आपके लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। इसका मतलब यहां से आपका फ्लो करेंगे, लेकिन कब फ्लो करेंगे, जब आपका सर्किट कंप्लीट होगा तब आपका ये फ्लो करेंगे। अभी सर्किट कंप्लीट नहीं है क्योंकि आपने कौन सा साइन लगाया हुआ है, ओपन स्विच। ओपन का मतलब आपका ये हुआ कि हमने स्विच को क्लोज किया है। मतलब आप इसको सीधी साधारण भाषा में समझो, स्विच क्लोज करने का मतलब होता है आपकी बिजली से सप्लाई दे दी आपने, और अगर आपका स्विच ओपन है इसका मतलब आपने उस, अ, ELECTRICITY से डिस्कनेक्ट कर दिया है, यानी कि बिजली की सप्लाई आपने रोक दी है। इसका मतलब होता है ओपन स्विच। और अगर हम बोलते हैं क्लोज स्विच, इसका मतलब आपने इसको ELECTRICITY से कनेक्ट कर दिया। आप इसको सीधा सीधा ऐसे भी समझ सकते हो। तो यहां पे आपका कौन सा स्विच है, ये ओपन स्विच। तो अभी तो आपके इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं करेंगे, लेकिन जैसे ही हम स्विच को क्या करते हैं, क्लोज करते हैं, तो यहां पे आपका इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो स्टार्ट हो जाएगा। और कहां से कहां पे आपके इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे, फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव, ठीक है। तो मान लीजिए आपके स्विच को आपने क्या कर दिया, क्लोज कर दिया, ठीक है। तो यहां से आपका देखो When switch is closed, जब हम स्विच को क्या करते हैं, क्लोज करते हैं, व्हेन स्विच इज क्लोज्ड, यानी कि आपने यहाँ पे क्या प्लेस कर दिया, डॉट। इसका मतलब स्विच आपने क्या किया है, क्लोज कर दिया है। So when switch is closed, जब आपका स्विच क्लोज हो जाएगा तब आपके electrons, electrons are flowing, electrons को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, charge. So charge is flowing या electrons are flowing from negative electrode to positive electrode. Negative electrode से किसकी तरफ आपके फ्लो करना शुरू करेंगे, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। यानी कि यहाँ से हम ये बताना चाह रहे हैं that is from higher concentration of electron, from higher concentration of electrons to low concentration of electrons, low concentration of electrons. Electrons को हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं आपका। तो यहाँ से ये आपका हो गया किसकी डायरेक्शन, ये आपने बताई इलेक्ट्रॉन्स आपके इस तरीके से फ्लो करेंगे। अब जरा हम बात करते हैं करंट की। तो देखो करंट की जो डायरेक्शन आपकी होती है वो आपकी अपोजिट होती है किसके, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के। ठीक है, करंट की डायरेक्शन और इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन कभी भी सेम नहीं होती, ये डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होती हैं। अगर वास्तव में मैं बात करूँ तो सिर्फ आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है, आपका करंट आपका क्या है, सीधा हमने मान लिया भाई करंट आपकी वो चीज होगी जो आपका क्या होगी, opposite to direction, opposite to flow of electron जो डायरेक्शन आएगी उसकी डायरेक्शन को हम बोलते हैं आपका करंट। ठीक है, यानी कि उसी को आपका क्या रिप्रेजेंट करते हैं, डायरेक्शन ऑफ ELECTRIC CURRENT। इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहाँ से हम ये पॉइंट आपका लिख सकते हैं कि the direction of ELECTRIC CURRENT is opposite to that of flow of electrons. तो यहाँ से the direction of, the direction of flow of ELECTRIC CURRENT is opposite to that of flow of electrons. दोनों की डायरेक्शन आपकी क्या हो जाती है, अपोजिट हो जाती है। और जब हमने डायरेक्शन ऑफ करंट आपका ले लिया, अब आगे जितना भी हम ELECTRICITY का बचा हुआ पार्ट आपका पढ़ेंगे PHYSICS में, वहाँ पे सिर्फ किसकी डायरेक्शन को कंसीडर किया जाएगा, सिर्फ आपके करंट की डायरेक्शन को ही हम कंसीडर करेंगे। अब दोबारा हम चार्ज यानी कि इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन को नहीं देखेंगे, यहाँ पे सिर्फ आपका किसको देखेंगे हम, इलेक्ट-, सिर्फ आपका ELECTRIC CURRENT की डायरेक्शन को देखेंगे, इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन नहीं बात, अ, की, के बारे में हम नहीं बात करेंगे। ठीक है, तो ये आपका हुआ किसके बारे में, flow direction of ELECTRIC CURRENT। Clear है? तो इसको देखिए आगे हम कैसे समझ सकते हैं। यहाँ से अगर इस सर्किट डायग्राम की मैं बात करूँ तो करंट आपका किस डायरेक्शन में जाएगा, करंट आपका जाएगा यहाँ से, और किसकी तरफ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे आपका पोटेंशियल क्या है, ज्यादा है, यहाँ पे पोटेंशियल क्या है, कम, तो इसको आपका बोलते हैं हायर पोटेंशियल, ठीक है। और इसको हम बोलेंगे आपका कौन सा पोटेंशियल, लोअर पोटेंशियल, ठीक है। इस तरीके से आपका समझ लीजिए। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहाँ से आप इसको ऐसा समझिए, the direction of electric current is given by, is given from higher potential to lower potential. तो नेक्स्ट आपका point, the direction of, the direction of electric current, electric current is always from higher potential to, is always from higher potential to lower potential, ठीक है। अब आगे की क्लासेस में हम इसी के बारे में पढ़ते जाएँगे, ठीक है। और आगे आने वाली क्लासेस में भी, आने वाली जो जितने भी आपकी क्लासेस होंगी, जैसे ट्वेल्थ के अंदर आप पढ़ते हो या फिर आप बैचलर डिग्री में आप जाते हो, तब भी आपका यही पढ़ोगे कि direction of electric current is always from higher potential to lower potential. यह हमेशा आपका वैलिड रहेगा और इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन हमेशा क्या रहेगी, अपोजिट आपका बनी रहेगी। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट था। यहां से सिर्फ हम किसको कंसिडर करेंगे, करंट को आपका कंसिडर करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आपकी जो चीज इसमें आएगी वो आपकी ये है कि यहां से आपने चलो डायरेक्शन ऑफ करंट तो आपकी बता दी, अब ये कंडक्टर का आपका क्या रोल है कि भाई कंडक्टर आपका किस तरीके से रोल प्ले करता है, तो कंडक्टर का भी अब हम इसमें रोल देखेंगे। तो दोस्तों कंडक्टर के केस में ये मान लीजिए आपने कंडक्टर प्लेस किया, और कहां पे आपने प्लेस किया हुआ इस कंडक्टर को, किसी भी इलेक्ट्रिक पाथ के बीच में, इलेक्ट्रिक सर्किट के पाथ के बीच में। यहां पे आपने स्विच को क्या कर रखा है, ओपन किया हुआ है, ठीक है। यहां पे आपने बैटरी लगाई, एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक इसका क्या हो जाएगा, नेगेटिव टर्मिनल। तो देखते हैं अब आपका कंडक्टर का आपका रोल क्या होता है करंट को जानने के लिए, ये जरा हम देखते हैं। तो देखो जैसे ही आपका स्विच आपका क्या रहेगा, ओपन रहेगा। तो पहले हम देखते हैं व्हेन स्विच इज ओपन, ये आपकी ओपन स्विच की कंडीशन है। व्हेन स्विच इज ओपन, तब आपकी क्या कंडीशन रहेगी ये जरा हम जान लेते हैं। तो यहां से जब आपका स्विच ओपन रहेगा तो अब देखो यहां से आपका क्या होगा, कंडक्टर है आपका। अब कंडक्टर के अंदर आपके क्या होंगे, कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे जो आपका हमेशा क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। ये हमने पहले भी लेक्चर्स में आपका पढ़ा है, है ना। तो इसका मतलब यहां पे आपका क्या हो जाएगा, जब हम बात कर रहे हैं किसकी, इलेक्ट्रॉन्स की, तो इलेक्ट्रॉन्स मान लीजिए यहां पे हैं, एक इलेक्ट्रॉन आपका यहां पे है, एक इलेक्ट्रॉन आपका यहां है, और एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पे है। ये हमने मान लिया अपनी तरफ से कि इसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन है और चारों के चारों अपने क्या हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो जब आपका ये स्विच ओपन रहेगा, यानी कि जब तक कि आपकी बैटरी कनेक्ट नहीं की जाएगी तब की बात कर रहे हैं, तब आपके ये इलेक्ट्रॉन्स किस डायरेक्शन में आपका फ्लो करते जाएँगे, ये आपके इलेक्ट्रॉन्स रैंडम डायरेक्शन में आपका फ्लो करेंगे। रैंडम का मतलब जैसे अगर मैं इस डायरेक्ट इस इलेक्ट्रॉन की बात करूँ तो ये आपका मान लीजिए इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये इलेक्ट्रॉन आपका मान लीजिए इस डायरेक्शन में आ रहा है, ये इलेक्ट्रॉन आपका इस डायरेक्शन में गया, ये इलेक्ट्रॉन आपका इस डायरेक्शन में गया। तो इसका मतलब जब आपका स्विच क्या रहेगा, ओपन रहेगा, यानी कि जब तक कि बैटरी कनेक्ट नहीं की जाएगी तब तक आपके इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन कंडक्टर के अंदर जिग जैग पाथ में रहेगी, यानी कि आर्बिट्रेरी कोई भी पाथ आपका फॉलो, फॉलो कर सकते हैं। जिग जैग का मतलब कोई भी पाथ आपका। तो यहां से व्हेन स्विच इज ओपन, और या फिर हम इस कंडीशन को कह सकते हैं और when battery is not connected, और when battery is not connected, ठीक है, तब तक आपका क्या रहेगा, तब तक electrons, electrons are moving, electrons आपके मूव करेंगे, लेकिन किस डायरेक्शन में, आर मूविंग इन रैंडम या फिर और जिगजैग डायरेक्शन। कौन सी डायरेक्शन में आपके, जिगजैग डायरेक्शन में आपका मूव, मोशन में आपका, मोशन में आपके रहेंगे। तो इसका मतलब यहां से जब भी आपकी बैटरी डिस्कनेक्ट होगी तब आपका पाथ आपका क्या रहेगा, इस तरीके से रहेगा। अब हम देखते हैं कि जैसे ही आपके स्विच को हम क्या करेंगे, क्लोज करेंगे, तो आगे आपका देखते हैं when switch is closed, when switch is closed, जब स्विच आपका क्या किया जाएगा, क्लोज किया जाएगा। इसका मतलब आपका क्या हुआ, जब आपने बैटरी को क्या कर दिया है, कनेक्ट कर दिया, तब की आपकी कंडीशन देखते हैं, या फिर हम इसको बोलते हैं और व्हेन बैटरी, या फिर हम इसको बोलें और व्हेन बैटरी इज कनेक्टेड, जब बैटरी आपकी क्या कर दी जाएगी, कनेक्ट कर दी जाएगी। ये दोनों आपकी सेम ही कंडीशन है। तो इसका मतलब यहां पे आपने क्या प्लेस कर दिया है, डॉट। अब डॉट प्लेस करते ही आप पे क्या हो जाएगा, करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। यहां से आपका करंट आना स्टार्ट हो गया पॉजिटिव से लेके, और कहां पे जाएगा आपका, नेगेटिव पे आपका करंट जाएगा। इस तरीके से आपका करंट जाएगा। अब यहां से ये जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके, इन सभी की एक फिक्स डायरेक्शन हो जाएगी। इसका मतलब आपका क्या हुआ कि जितने भी इलेक्ट्रॉन्स आपके यहां पे थे, ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स अब आपके नेगेटिव से किसकी तरफ जाने की कोशिश करना शुरू करेंगे, पॉजिटिव की तरफ आपके जाने की कोशिश करेंगे। यानी कि ये इलेक्ट्रॉन ऐसे, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे और ये इलेक्ट्रॉन ऐसे, इस तरीके से सारे इलेक्ट्रॉन आपके क्या हो जाएँगे, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलना शुरू कर देंगे, है ना। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि करंट आपका फ्लो होना जैसे ही स्टार्ट होगा, electrons are flowing in a particular direction. ये करंट आपका गया, और करंट आपका क्यों गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स अपोजिट डायरेक्शन से आ रहे थे। तो करंट आपका क्या होता है, करंट सिर्फ आपका फ्लो ऑफ चार्ज होता है। क्लियर हुआ कि नहीं? ठीक है, अब यहाँ से अगर हम बात करें तो हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए वैसे तो पॉजिटिव आपके चार्ज फ्लो नहीं करता है, लेकिन हम अपनी तरफ से मान लेते हैं कि जो आपकी करंट की डायरेक्शन होती है वो आपकी किसकी डायरेक्शन में होती है, वो आपके पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में होती है। और यानी कि इलेक्ट्रॉन्स आपके पॉजिटिव चार्ज के किस डायरेक्शन में फ्लो करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में। ये हम अपनी तरफ से मान रहे हैं यहाँ पे, अदरवाइज आपका पॉजिटिव चार्ज फ्लो नहीं करता है। तो इसका मतलब करंट सिर्फ आपको इतना बताना था कि करंट आपका क्या करता है, अपोजिट डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में फ्लो करता है। तो यहाँ से व्हेन स्विच इज क्लोज्ड और when battery is connected, electrons are flowing, electrons are flowing in a particular direction, in a particular direction, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आपका फ्लो करेंगे। क्लियर है? और करंट भी आपका क्या करेगा, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगा। अब यहाँ से इस कंसेप्ट को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि भाई आप इसको ऐसे समझ लीजिए, ये मान लीजिए कोई फोर्स है आपका, ये आपने पोटेंशियल अप्लाइड किया, ये पोटेंशियल अप्लाइड करने का मतलब आपने कोई एनर्जी अप्लाई कर दी, या फिर हम इसको बोले भाई आपने यहाँ पे क्या अप्लाई कर दिया है, एक फोर्स अप्लाई किया। आप इसको ऐसा समझिए जैसे मान लीजिए आपका लेक्चर खत्म हो गया, क्लास के स्कूल के अंदर आप बैठे हो, क्लास के अंदर आपका लेक्चर खत्म हो जाता है और दूसरे जो आपके टीचर आते हैं उनको आने में कुछ टाइम लग जाता है आपका। तो आप लोग क्या करते हैं, आपस में डिस्कस करना शुरू कर देते हो, कोई आगे देखता है, कोई पीछे देखता है, कोई साइड में खड़ा हो जाता है, इस तरीके से आप एक्टिविटी करना स्टार्ट कर देते हो, है ना। तो इसका मतलब ये एक्टिविटी आपकी कौन सी है, जब स्विच आपका क्या है, ओपन है। इसका मतलब जब कोई भी आपके पास में कोई भी आपका फोर्स नहीं है, यानी कि कोई भी ऐसा इंसान मौजूद नहीं है जो आपको चुप करा सके, तो आप लोग सभी आपस में क्या करना शुरू कर दोगे, आर्बिट्रेरी आपका देखना, इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं। तो ये कंडीशन तो हो गई आपकी पहले वाली। अब जैसे ही आपकी क्लास के अंदर टीचर की एंट्री हुई, यानी कि जैसे ही आपने स्विच को क्या किया, क्लोज किया, सारे के सारे क्या हो जाएँगे, सेम उसी डायरेक्शन में आपका देखना शुरू कर देंगे, ठीक है, टीचर की तरफ आपका ध्यान चला जाएगा। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि जैसे ही कोई फोर्स मिली या कैस, जैसे ही आपकी कोई एनर्जी आई, उसी को हम बोलते हैं पोटेंशियल। जैसे ही आपने कोई पोटेंशियल अप्लाई किया, ठीक है, तो इसको बोल सकते हैं हम पोटेंशियल अप्लाइड।
जैसे ही आपने कोई भी पोटेंशियल अप्लाइड किया, या फिर इसको हम बोलते हैं वोल्टेज अप्लाइड, तो या फिर हम इसको क्या बोले कि कोई वोल्टेज अप्लाइड कर दिया, तुरंत आपका क्या हो जाएगा, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो होना स्टार्ट हो जाएँगे, और इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्लो ऑफ करंट बोलते हैं। यह आपको शायद क्लियर हो गया होगा किस तरीके से आपका क्या होता है। तो इसका मतलब कंडक्टर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, किसके लिए, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए भी, या फिर हम बोले फ्लो ऑफ करंट के लिए। अब यहां से मैंने आपको बताया हम सिर्फ किसके बारे में बात करेंगे, फ्लो ऑफ करंट के बारे में बात करेंगे। तो यहां से हम इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखते हैं, इसके अंदर आपका क्या आएगा कि when potential is applied, when electric potential is applied, या फिर हम इसको बोलें व्हेन वोल्टेज इज अप्लाइड, ठीक है। तो यहां से, या फिर हम इसी स्टेटमेंट को चेंज करके ऐसे भी लिख सकते हैं, व्हेन वोल्टेज इज अप्लाइड, जब वोल्टेज अप्लाई की जाती है and electric current is flowing, तब आपका क्या फ्लो करता है, ELECTRIC CURRENT फ्लो करता है, ठीक है। तो यहां से इसका मतलब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या फिर हम बोले इलेक्ट्रिक वोल्टेज एक आपका असेंशियल चीज है, या असेंशियल आपका फोर्स बोले, या फिर असेंशियल एक एनर्जी बोल दें, ठीक है। ये आपका असेंशियल पैरामीटर है किसके लिए, करंट को फ्लो करवाने के लिए। ये आपको शायद क्लियर हुआ होगा। अब जरा हम इसी के अंदर आपका देखते हैं कि ये जो आपने बनाया है इसको हम बोलते क्या हैं, ठीक है, और क्या हम कंडक्टर्स की रिप्रेजेंटेशन ऐसे ही करते हैं या फिर कुछ चेंज करते हैं, ठीक है। अब जैसे अभी हमने स्विच की रिप्रेजेंटेशन ऐसे देखी, तो कंडक्टर की रिप्रेजेंटेशन आपकी क्या होगी, या अदर पैरामीटर्स आपके आ जाते हैं, जैसे बल्ब आप, आपने लगा दिया उसकी रिप्रेजेंटेशन क्या होगी। तो इन सभी को हम एक एक करके आपका नोटिस करते हैं। यानी कि अब हम इसमें देखेंगे कि आपके सर्किट के अंदर सिंबल्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक के लिए क्या-क्या सिंबल यूज किए जाते हैं, वो जरा हम देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब आपका सर्किट सिंबल्स में अगर हम बनाते हैं बल्ब, तो बल्ब की जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो आपकी होती है ऐसे, ठीक है। ये आपकी हो गई किसकी, इलेक्ट्रिक बल्ब की, इलेक्ट्रिक बल्ब इस तरीके से। या फिर इसकी हम रिप्रेजेंटेशन ऐसे भी कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। ये भी आपकी किसकी रिप्रेजेंटेशन होती है, इलेक्ट्रिक बल्ब की आपकी रिप्रेजेंटेशन हो जाएगी। अब इसके बाद में नेक्स्ट आपकी, ये तो आपकी हो गई पहली रिप्रेजेंटेशन सर्किट सिंबल के अंदर, ठीक है। फिर आपका अगर आपकी आती है सेल, तो सेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है, सेल के अंदर आपका एक पॉजिटिव और एक आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव, ठीक है। फिर आपकी आती है बैटरी। बैटरी क्या होती है, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स होती है, कई सारे सेल्स मिलके आपका बैटरी को बनाते हैं। तो इसका मतलब बैटरी की जो रिप्रेजेंटेशन होगी वो आपकी इस तरीके से करेंगे। ये आपकी रिप्रेजेंटेशन हो जाती है किसकी, बैटरी की। अब इसके बाद में आपका क्या आता है नेक्स्ट, आपका अगर हम बात करें भाई ओपन स्विच या फिर आपका क्लोज स्विच, तो ओपन स्विच का मैंने आपको बताया, ओपन स्विच को हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और या फिर हम इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इस तरीके से आपका रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसको बोलते हैं आपका ओपन स्विच। यहां पे एस जरूर लिखते हैं हम, ठीक है भाई। स्विच आपका क्या है, ओपन है। अब इसके बाद में फिफ्थ आपका आता है कि भाई क्लोज स्विच आपका कैसे रहेगा। तो अगर वैसे तो हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये आपके दो टर्मिनल हो गए और यहां से आपने इसको कनेक्ट कर दिया, ये आपका हो गया कौन सा स्विच, क्लोज स्विच। या फिर हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहां से अभी हमने देखा इससे पहले, यहां पे हम डॉट भी लगा सकते हैं। तो ये आपका हो गया किसके बारे में, क्लोज स्विच के बारे में, ठीक है। या फिर हम इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं भाई, यहां से आपका ऐसे है और ये स्विच आपका क्या कर दिया है आपने, क्लोज कर दिया, ठीक है। स्विच आपने क्या कर दिया, क्लोज। ये भी आपकी किसकी रिप्रेजेंटेशन हो सकती है, क्लोज्ड स्विच की आपकी रिप्रेजेंटेशन हो सकती है। इसके अलावा भी आपकी कुछ टर्म्स आती हैं रेजिस्टेंस वगैरह, वो जब हम रेजिस्टेंस पढ़ेंगे तब आपका देखेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए ये चीजें आपके लिए सफिशिएंट हैं। और वैसे अगर मैं बता दूं, रेजिस्टेंस की जो रिप्रेजेंटेशन होती है वो आपकी ऐसे रिप्रेजेंटेशन होती है। ये आपका हो गया कौन सा रेजिस्टेंस, सिंपल रेजिस्टेंस आपका, कि किसी भी कंडक्टर के अंदर आपका क्या रहेगा, रेजिस्टेंस आपका रहेगा। और ये आपका इसको रिप्रेजेंट किया जाता है किससे, आर से। ये आपकी रिप्रेजेंटेशन हुई रेजिस्टेंस की। <clears throat> अब ये तो है आपका फिक्स्ड रेजिस्टेंस। अब एक आपका होता है वेरिएबल रेजिस्टेंस। तो नेक्स्ट आपका हम देख ही लेते हैं यहाँ पे वेरिएबल रेजिस्टेंस कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। वेरिएबल रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट किया जाएगा, ये आपका सिंपल रेजिस्टेंस, और अगर ये आपका वेरी है तो इसका मतलब इसको हम क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। ये आपका जो आपने एरो लगाया इसका मतलब चेंज रेजिस्टेंस, तो इसको हम बोलते हैं वेरिएबल रेजिस्टेंस। और इसकी जगह हम कई बार एक आपका डिवाइस होता है उसको हम बोलते हैं रियोस्टेट, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस तरीके से। ये आपका हो गया रेजिस्टेंस। और यहां पे अगर आपने कुछ लगाया और इसको ऐसे आपने रिप्रेजेंट कर दिया तो ये रिप्रेजेंटेशन आपकी हो जाती है किसकी, रियोस्टेट की। तो ये आपकी कुछ रिप्रेजेंटेशन है जो आपकी टेंथ के अंदर भी और हायर क्लासेस में भी आपका काम आती हैं। यही रिप्रेजेंटेशन आपकी आगे भी की जाती है, इनमें कोई चेंज नहीं होता। कभी आप सोचें कि भाई यहाँ पे ये है बाद में चेंज हो जाएंगे, नहीं, ये आपकी फिक्स होती है, जो यहाँ पे है वही आपका आगे होगा। तो ये कुछ रिप्रेजेंटेशन है जो आपके सर्किट सिंबल्स इनको बोला जाता है। तो इनको हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि सर्किट सिंबल्स के अंदर आपका क्या-क्या यूज होता है। अब हम बनाते हैं इसे सर्किट डायग्राम, ठीक है, कि सर्किट डायग्राम आपका कैसे बनाया जाता है।